हेलो फ्रेंड्स, Quarkus फ्रेमवर्क सीखने की सीरीज में आज हमारा लेक्चर नंबर 42 है और अब हम आगे की जर्नी में सीखेंगे कि किस तरीके से हम Quarkus के अंदर reactive programming करते हैं या reactive स्टाइल के अंदर कोड लिखते हैं, जिनसे हम Quarkus के अंदर reactive APIs बनाएंगे। ठीक है, अभी तक हमने जो भी कोड किया था वो हमने इंपेरेटिव स्टाइल के अंदर कोड किया था। तो अगर आपने मेरे शुरुआत के वीडियोस देखे होंगे इंट्रोडक्शन वाले, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि Quarkus के अंदर हम दोनों तरह की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, इंपेरेटिव स्टाइल में भी और reactive स्टाइल में भी। तो ये सब क्या होती है, अगर आपको इसका बेसिक भी नहीं पता है तो हम आगे आने वाली जर्नी में बेसिक भी डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन चाहिए तो आप मेरे शुरुआत के लेक्चर नंबर 1 और 2 देख सकते हो, जहाँ पे हमने काफ़ी डीप के अंदर इसके ऊपर बात की है। तो अब आप समझ लीजिए कि अभी तक हमने लेक्चर नंबर 41 तक जो कवर किया था वो Quarkus का पार्ट 1 था, जिसके अंदर हमने अपनी सारी एपीआई को इंपेरेटिव स्टाइल के अंदर लिखा था और हमने सारा बेसिक कवर किया था। अब हम क्या करेंगे, लेक्चर नंबर 42 से लेके आगे पता नहीं हम कितने लेक्चर बनाएंगे, तकरीबन 10-12 लेक्चर हम बनाएंगे। वहां पे ये पार्ट 2 होगा जहां पे हम सीखेंगे reactive programming in Quarkus. और ये समझ लीजिए कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एट द एंड आप Quarkus के अंदर reactive एपीआईज ही बनाओगे। क्यों बनाओगे, इसके पीछे का क्या रीजन है, इस सब के बारे में हम काफी डीप में डिस्कशन करेंगे, जैसा कि हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में किया था। आपको हर एक चीज में काफी डीप के अंदर एक्सप्लेन करूंगा, तो आप टेंशन मत लीजिए। और इसके थर्ड पार्ट में हम क्या डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हमने जो Quarkus का प्रोजेक्ट बना लिया है कंप्लीट, उसको हम डिप्लॉय करेंगे। क्योंकि आपने प्रोजेक्ट बना लिया अपनी मशीन पे, लेकिन उसको डिप्लॉय भी तो करना होगा ना कहीं ना कहीं पे। हम किस तरीके से इस प्रोजेक्ट की जार बनाएंगे या फिर किस तरीके से हम इसको डॉकर एनवायरनमेंट पे डिप्लॉय करेंगे, डॉकर की क्या कॉन्फ़िगरेशन हमें करनी पड़ेगी, तो इन सारी चीज़ों पे हम काफ़ी डीप में बात करेंगे। तो ये सीरीज काफ़ी आगे तक जाएगी और ये एक कंप्लीट सीरीज होगी। उसके बाद में आपको कहीं पर भी Quarkus का पेड कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, आपको पूरा एंड टू एंड नॉलेज हो जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स, एक बात मैं कहना चाहता हूँ, वो शायद अब आपको ख़राब लग सकती है। अभी तक हमने तकरीबन तकरीबन 41 लेक्चर कवर कर लिए हैं, ठीक है, और इन लेक्चर पे कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया है, ये आपको भी पता है। मुझे नहीं पता कि ये ऐसा क्यों हुआ है क्यों नहीं है, लेकिन इनके ऊपर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया है। तो अभी मुझे ना चाहते हुए भी कुछ दिनों के लिए इस सीरीज पे होल्ड करना पड़ेगा। मैं इसको कंप्लीटली होल्ड नहीं करूंगा, मैं इसके अंदर एक एक दो दो वीडियो चलते रहेंगे अपने reactive programming पे, लेकिन मुझे इसको थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैं जितना टाइम इसके ऊपर इन्वेस्ट कर रहा हूँ उसके हिसाब से आउटपुट नहीं मिलता है, तो कहीं ना कहीं इंसान, आप समझ सकते हो ना। तो चलिए हम इसको कंटिन्यू रखेंगे। मैं पैरेलली एक और सीरीज ला रहा हूँ, तो मैं उसके ऊपर भी काम कर रहा हूँ। तो अपन इन दोनों को एक साथ चलाएंगे, अपन इसके भी पार्ट लाएंगे और इसके भी पार्ट लाएंगे। ये नई सीरीज क्या होगी क्या नहीं होगी, ये सीरीज समझ लीजिए कि आपकी पूरी जिंदगी बदल देगी।
आपकी पूरी software development लाइफ की जर्नी को इतना आसान बना देगी कि आपने कभी सोची ना होगी। तो चलिए इसी बात पे हम इस लेक्चर को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मूव करते हैं अपने reactive programming पे। तो आप ये मत सोचिए कि मैं इस पे वीडियो लाऊंगा ही नहीं, Quarkus की सीरीज मैंने यहीं पर ख़त्म कर दिया, नहीं ऐसा नहीं है, मैं उसके ऊपर वीडियोस लाऊंगा, लेकिन अपन धीरे-धीरे लाएंगे। धीरे-धीरे इन द सेंस एक एक दो दो वीडियोस वीक के अंदर आते रहेंगे, लेकिन ये नहीं कि हम वीक के अंदर हर एक दिन एक एक वीडियो अपलोड करेंगे। तो चलिए फटाफट अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपने जो भी कमेंट्स हैं वो इस कमेंट बॉक्स में लिखिए और बताइए कि आप क्या चाहते हो क्या नहीं चाहते, आप चाहते हो क्या इस सीरीज को हम कंटिन्यू करें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.